ये बुढ़ा खटूसा इस राखी को कहता था, वॉशरूम जा रही हो तो वॉशरूम का गेट खुला रखो, मैं खड़ा होके देखूँगा। तुम नहाने जाती हो तो खड़ी रहो ऐसे ही, मैं तुझे देखूँगा।
मतलब जैसे नोचते नहीं है सारे त, सारे आदमी हमको नोच नोच रहे थे।
अरे वो मर्द कैसा जिसने जीबी रोड जैसे एरिया में पत्नी को सरेआम नीलाम करने के लिए छोड़ दिया हो।
पूरा कपड़ा खोल देते थे, मारपीट कर देते
अरे थू है ऐसे आदमी पर, शर्म आना चाहिए ऐसे कलंकित लोगों पर, थू है, ये मर्द के नाम पे काला धब्बा है।
मुझे कोई बच्चा नहीं है, यही तीन बेटी है मुझे। मैं बेटी का बाप हूँ, मैं बेटी का बाप हूँ। अच्छा बेटा के
अबे ये निहायती बदतमीज आदमी, इसकी पैदाइश गंदी, इसकी माँ ने जन्म दिया, अब इसकी माँ को गाली दूँ मैं? थोक मारती हूँ ऐसे मर्द पे।
वो लोग बोलता था कि एक घूंघट उठाओ, एक घूंघट उठाओ, और उसके बदन में टच करता था वो भैंसुर और वो ससुर सब।
और वहाँ पे बीस गो लोग आया था राखी को वहाँ से।
आज इस परिवार के लिए खड़े होने की जरूरत है, नहीं तो इस परिवार का इंसानियत के ऊपर से भरोसा उठ जाएगा। ये मसला भारत और नेपाल का नहीं है, ये मसला गैर मुल्क का नहीं है, ये मसला इंसानियत का है, ये मसला सही और गलत का है, क्योंकि आज राखी के साथ जो कुछ हुआ है वो गलत है, गलत है, गलत है। इस महिला को भगवान बचा लिए, नहीं तो आज ये महिला जीबी रोड में होती, देह व्यापार के उस दलदल में होती जहाँ 100, 200, 400 रुपए के लिए महिलाओं के जिस्म के साथ खेला जाता है, जिस्म को नोचा जाता है। बड़ी ही दर्दनाक इनकी कहानी है। आज इनकी कहानी, इनकी जुबानी हम सुनाने का प्रयास करेंगे। नाम हुआ आपका, सबसे पहले बताइए।
राखी झा।
राखी झा। इनका नाम राखी है और इनकी शादी 26 जनवरी 2015 को इनकी शादी होती है। पति का क्या नाम है आपके?
रंजीत झा।
रंजीत झा। उनका जरा फोटो दिखाइए। ये इनके पति रंजीत कुमार हैं और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि रंजीत कुमार इनको ले जाकर जीबी रोड जैसे जगह पर रख देते हैं, इनको मारते हैं, पीटते हैं और इनके साथ क्या-क्या जुल्म करते हैं आप सुनेंगे तो साहब आपका कलेजा फट जाएगा। और शायद ये सारी चीजें जब ये बताने लगी, ये महिला बता रही थी, तो हैरानी मुझे भी हुई कि क्या कोई पति इस कदर अपनी पत्नी को प्रताड़ित कर सकता है। आप, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस महिला को नंगा करके बच्चों के सामने, इस महिला के दो बच्चे हैं, बच्चों के सामने नंगा कर करके मारा जाता था, पीटा जाता था, जिसको ससुर ये कहती थी, यानी कि जो जिसको ससुर का दर्जा पिता समान होता था, वो पिता इस लड़की के साथ क्या कुछ करता था। आज जरा इनसे सुनिए। आपके ससुर भी आपको प्रताड़ित करते थे?
हाँ, बहुत ऐसे मतलब परेशान करते थे। बाथरूम में भी मतलब जाते थे तो दरवाज़ा नहीं बंद करने देते थे, मतलब फिर भी ज़बरदस्ती हम कर लेते थे तो हमारा तो खैर नहीं, बहुत मारपीट करते थे। बाहर आने के बाद दरवाज़ा तोड़ने लगते थे, बहुत मारते थे, वहीं से घिसिया के ले जाते थे रूम में रूम में और बंद करके हाथ पाँव बाँध के बहुत मारते थे। आवाज़ जो निकलता था, हम मार-पीट करते थे हमारे साथ तो मुँह में कपड़ा भी ठूँस देते थे, मार-पीट करते थे, मुँह बंद कर देते थे।
क्यों मारते थे आपको, क्या कसूर था आपका?
वैसे ही तुम ब बाथरूम का गेट काहे बंद कर लेती हो इसीलिए। बहुत
बाथरूम का गेट काहे बंद करती हूँ, मतलब ये क्या,
हम देखेंगे तुमको, तुम काहे लगा लेती हो दरवाज़ा इसीलिए बहुत मारते थे। आ, फिर ये मेरे ससुर बा बोलते थे।
ये ये कौन बोलता था? ससुर का फोटो है क्या?
हाँ, है।
दिखाइए सर। राखी के ससुर हैं और ये ससुर, ये पागल, ये सन इंसान के नाम पे कलंक है। ये कलंक ये कहता है फूल जैसी बच्ची को, मासूम बिटिया को और मासूम बहू को ये कहता है कि तुम बाथरूम जा रही हो तो बाथरूम का दरवाजा खुला रखो, मैं देखूंगा। ऐसे ऐसे पापी लोग हमारे समाज में रहते हैं, ऐसे ऐसे पापी, ऐसे ऐसे दुष्ट, ऐसे ऐसे दुराचारी लोग इस धरती पर बोझ बने हुए हैं। इनकी व्यथा बताते हुए ऑन कैमरे पर मुझे शर्म आ रहा है। ये सारी चीजें नहीं बतानी चाहिए, लेकिन क्या करूं, विवश हूं। मुझे भी आज ये सारी चीज, इनकी पूरी कहानी, पूरी व्यथा इनका ऑन कैमरे रखना पड़ रहा है। अब आप समझने का प्रयास कीजिए, ससुर और बहू का एक पवित्र रिश्ता होता है, बेटी होती है उसके लिए बहू, और बहू के लिए ससुर पिता समान होता है। और एक पिता अपनी बिटिया को इस तरीके से कह रहा है तुम बाथरूम जा रही हो, दरवाजा खुला रखो, मैं देखूंगा, नहीं खुला रखोगी तो मारूंगा कमरे में। अब बता, सोचिए जरा, कमरे में ले जाके बंद करके, मुंह में रुमाल भर के, मुंह में कपड़ा भर के इस बिटिया को मारा जाता था, इस महिला को प्रताड़ित किया जाता था। कैसे कैसे पापी, कैसे कैसे दरिंदे लोग हमारे समाज में रहते हैं। ससुर जब ये सारी चीज करते थे, इस तरीके का अपराध, इस तरीके का कुकृत्य करते थे, तो आपके पति नहीं सा कुछ बोलते थे, साथ रहने का वचन लेते थे।
वो भी वो भी मिला था, वो भी सारे वो देखते थे सामने में हाँ, साड़ी उसको खींच रही है, मेरी पत्नी को नंगा करके मारती है रूम में, फिर भी वो भी खींच रहे थे। मतलब जैसे नोचते नहीं है सारे त सारे आदमी हमको नोच नोच रहे थे, मार-पीट करके पल्लू पूरा कपड़ा खोल देते थे, मार-पीट कर देते।
अरे थू है ऐसे आदमी पर, शर्म आना चाहिए ऐसे कलंकित लोगों पर। थू है, ये मर्द के नाम पे काला धब्बा है। मर्द का मतलब ये नहीं होता है मर्दानगी कि किसी महिला को कमरे में बंद करके, नंगा करके, उसका कपड़ा निर्वस्त्र करके बच्चों के सामने मारा जाए। क्या नाम हुआ सर आपका?
सुनील चौधरी मेरा नाम।
सुनील चौधरी।
हाँ।
कितने बच्चे हैं आपके?
आ, मैं तीन लड़की है। मैं हाँ मैं बेटी का बाप हूँ।
तीन लड़के।
अच्छा बेटा का नहीं मुझे कोई बच्चा नहीं है। यही तीन बेटी है मुझे।
के पिता आंखों में आंसू लिए हुए ये बात कह रहा है कि मैं बेटी का बाप हूं, बेटे का बाप नहीं हूं। यदि मैं बेटे का बाप होता तो शायद जो, जो, जो घटना हमारी बिटिया के साथ घटा वो घटना नहीं घटता। प्रियंका जी, आज आपसे भी जानने समझने का प्रयास करेंगे कि एक बच्ची ये कह रही है कि उसका शादी होता है, शादी होने के बाद उसका पति उसके, उसको आठ सालों तक, पिछले आठ सालों तक मारता है, पीटता है, उसे तमाम तरीके की यातनाएं देता है, निर्वस्त्र करके घर परिवार के सामने पीटता है। उसके बाद जब इन सभी चीज़ों की सीमा पार कर देता है तो उसके बाद जीबी रोड जैसे जगह पर ले जाकर बेच दे, बेच देने का काम करता है और उस, और इस महिला के दो दो बच्चे हैं। क्या कहेंगे?
देखिए, ये राखी कुमारी है।
ये राखी कुमारी, क्या आपको राखी कुमारी जिस तरीके से अभी फ़ोटो में दिख रही है, क्या ये राखी अभी दिख रही है सामने में? ये राखी और इस राखी में देखिए कितना अंतर है। देखिए, और ये बुढ़ा खसूटा, मानसिक पीड़ा, तुच्छ आदमी, हवा हवस के भूखे, न जाने कितनों को अपने हवस के चक्कर में फंसाया होगा, जिसका मानसिक बीमारी है कि लोगों को अपने जालों में फंसाने का, दूसरी की माँ बहन बेटियों पे गलत नज़र डालने का। बताइए इस पिता के पास। देखिए, ये गमछा लेकर के एक पिता पुरान धोती पहन के, गंजी पहन के ये अपना ज़िंदगी गुजारा कर रहे हैं। इस पिता के पास ना धन है, ना दौलत है, ना ज़मीन है, ना जायदाद है, ना बेटा है, ना कुछ है, सिवाय एक इज़्ज़त का। जिस इज़्ज़त को सरेआम ये हैवान के शैतान, ये हैवान के शैतान दिल्ली जीबी रोड जैसे रेड राइट एरिया, जहाँ पे बेटी अगर एक सेकंड के लिए, लड़की को एक सेकंड के लिए छोड़ दिया जाए तो उसको अपने हवस का शिकार बना लिया जाता है, जिसको वहाँ पे वैश्यावृत्ति की जाती है। उस एरिया में कोई दुश्मन भी किसी को ना भेजे, उस एरिया में कोई असभ्य परिवार गुजरना भी पसंद ना करे, उस एरिया में ये हवस का शिकार, ये तुच्छ प्राणी, ये निकम्मा, ये आदमी इस पत्नी को, राखी को, एक सभ्य बेटी को, संस्कारी बेटी को, जो पढ़ी लिखी नहीं है, जिसे एक साइन के अलावा और कुछ नहीं आता, इस बेटी को उस एरिया में छोड़ देता है।
अब जरा समझ।
जी हाँ, उस एरिया में छोड़ देता है जहाँ पे सिर्फ उस बेटी को या किसी भी लड़की को एक सेकंड के लिए छोड़ दिया जाए, उसके बाद लड़की को वहाँ से उठा लिया जाता है, ना जाने किस नर्क में जाके भेज दिया जाता है, जहाँ पे आप पता भी नहीं लगा सकते हैं कि आपकी बेटी, आपकी बहू गई कहाँ। इसका मानसिक कीड़ा एक ही था कि या तो इसको पागल करके पागल खाना में दे दे, फिर तीसरी शादी कर ले, चौथी शादी कर ले, या अयासी करे। और ना वो मकसद में जब कामयाब नहीं हुआ तो इसको रेड जोन एरिया, ये जीबी रोड दिल्ली में छोड़ दिया, जहाँ पे दिन रात वैश्यावृत्ति होती है, जहाँ पे लड़की एक सेकंड के लिए रुकना पसंद ना करे, जहाँ पे लड़का ना जाना पसंद करे, उस एरिया में इस राखी को छोड़ के वो ये साबित करना चाह रहा था कि वहाँ पे बिहार आने के बाद वो एक ढोल नगाड़े के साथ समाज में ये कहता कि राखी रात रात भर बात करती थी, पूरे दिन बात करती थी और वो किसी लड़के के साथ फरार हो गई मुझे छोड़ करके। अबे ये निहायती बदतमीज आदमी, इसकी पैदाइश गंदी, इसकी माँ ने जन्म दिया, अब इसकी माँ को गाली दूँ मैं? और दूँ भी क्यों ना, क्योंकि इसके पूरे परिवार ने ये बुढ़ा खटूसा इस राखी को कहता था कि तुम वॉशरूम जा रही हो तो वॉशरूम का गेट खुला रखो, मैं खड़ा होके देखूँगा। तुम नहाने जाती हो तो खड़ी रहो ऐसे ही, मैं तुझे देखूँगा। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये लड़की आप अभी देख रहे होंगे कैमरे के सामने, एक बार भी इसके सर से पल्लू नीचे नहीं हुई होगी, इसकी आंख ऊपर नहीं हुई होगी। ये गरीब घर की बेटी अपनी न्याय की उम्मीद लगा रही है। इसने अपनी जान का, अपनी आत्मसम्मान की समझौता नहीं की, इसने अपनी जिंदगी से समझौता नहीं की, लेकिन अपनी इज्जत के लिए इसने मार खाना पसंद की, लेकिन बूढ़े की हवस की शिकार नहीं बनी, अपनी जिस्म की फरेबी नहीं करी, क्योंकि इसको वो संस्कार इस घर से मिली हुई थी। अरे वो मर्द कैसा जिसने जीबी रोड जैसे एरिया में पत्नी को सरेआम नीलाम करने के लिए छोड़ दिया हो, वो मर्द कैसा थोक मारती हुई ऐसे मर्द पे।
तो राखी की ये दुख भरी दर्द भरी कहानी सुनाते हुए आंखों में आंसू आ जाता है। और राखी आज बहुत कुछ बताने के हालत में नहीं है, राखी बेबस है और पिता भी, पिता के आंखों में भी बेबसी झलक रही है। माँ की क्या कुछ हालत है, माँ की स्थिति को भी आप देख सकते हैं। आज ये पूरा परिवार डरा हुआ है, सहमा हुआ है। हम सभी लोगों को एक होकर आज इस परिवार के लिए खड़े होने की ज़रूरत है, नहीं तो इस परिवार का इंसानियत के ऊपर से भरोसा उठ जाएगा। अब ये लोग नेपाल के रहने वाले हैं, मैं मूल बात बता देता हूँ, ये लोग नेपाल के नागरिक हैं, नेपाल के रहने वाले हैं। शादी आप बिहार किए थे, शादी बिहार, शादी बिहार किए थे।
हाँ जी, शादी बिहार किए थे साहब। हाँ साहब, शादी बिहार में किए थे।
और कौन सा थाना लगता है?
हरलाखी थाना है, हरलाखी थाना है।
हरलाखी थाना लगता है। और ये लोग नेपाल के रहने वाले हैं और जहां शादी किए थे हरलाखी थाना बिहार का लगता है। बिहार का वो भेड़िया किस तरीके से इस बिटिया का जिस्म नोचने का काम किया है, किस तरीके से इज्जत को तार तार किया है। और मैं सभी लोगों से निवेदन करता हूं, ये मसला भारत और नेपाल का नहीं है, ये मसला गैर मुल्क का नहीं है, ये मसला इंसानियत का है, ये मसला सही और गलत का है। क्योंकि आज राखी के साथ जो कुछ हुआ है वो गलत है, गलत है, गलत है। और राखी के साथ हम सभी देशवासियों को एकजुट होकर खड़े होना चाहिए, इसके न्याय के लिए आवाज बुलंद करना चाहिए। और मैं तमाम अपने मीडिया साथियों से भी निवेदन और विनती करना चाहता हूं कि राखी की आवाज को बुलंद करें ताकि इस परिवार को न्याय मिल पाए, ताकि इस परिवार के साथ इंसाफ हो, इस पिता के साथ इंसाफ हो, इस नन्ही बिटिया के साथ इंसाफ हो और इस मां के साथ इंसाफ हो। इस पूरी घटना पर आप लोग क्या कुछ सोचते हैं और आप लोगों का क्या कुछ राय है, वो भी प्रतिक्रिया अपनी हमें जरूर दीजिएगा। और साथ में एक सवाल आप लोगों के बीच छोड़े जाता हूं, उस पति को, उस दरिंदे, उस पापी को आप लोग क्या कुछ कहेंगे, अपनी राय हमें जरूर लिखेगा। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो से जुड़ने के लिए।